हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो यहाँ पर जो है दोपहर का टाइम हो रहा है और मैं दोपहर में ना जैसे भूख लग रही थी तो मैंने अपना खाना बनाने लगी थी। बच्चे लोग कह रहे थे, बच्चों ने ना मैगी खा ली थी बनवा के ना, तो फिर ये रहता है ना कि जब बच्चों ने मैगी खा ली तो फिर उनके इंतज़ार में मैं बैठी रहूँ। इससे अच्छा ये था कि मैंने सोचा कि मैं खुद बनाकर अपना खा लेती हूँ, तो फिर बच्चे जब खाएँगे जब उनको बना दूँगी। तो अभी जो है मैं यहाँ पर दही बड़े बना रही थी। जैसे श्राद्ध होता है ना तो हमारे यहाँ दही बड़े ज़रूर बनते हैं, तो इस तरह से बने बनाए थे ना। तो फिर मैंने जो है मैंने कहा चलो इनको भी ले लेती हूँ साथ में, क्योंकि बच्चे लोग ये नहीं खाते हैं, कम खाते हैं, और साथ ही साथ मैं अपने रोटी भी बना लूँगी। तो मुझे ये अच्छे लगते हैं खाना ना, और ये जैसे दही पापड़ी हुई, ये सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पर जो है मैं सारे मसाले डालकर और सौंठ वगैरह ये सब घर पर ही बनाई हुई थी। कभी आप कहेंगे तो ज़रूर शेयर करूँगी वीडियो वीडियो। तो यहाँ पर मेरी प्लेट लग गई है। मैंने शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी बनाई थी, तो मैंने सोचा चलो इसके साथ पराठे बनाती हूँ। तो पराठे ज़्यादा अच्छे लगते हैं मुझे, मतलब मैं ना बचपन में बहुत ज़्यादा पराठे खाती थी, इतने ज़्यादा खाती थी, मतलब मैं ना हर चीज़ में, हर चीज़, हर सब्ज़ी के साथ पराठे खाती थी, दाल हो चाहे कुछ भी हो। और मेरी मम्मी बहुत गुस्सा करती थी, कहती थी पता नहीं कैसा ससुराल मिलेगा। तो ससुराल को लेकर मम्मी बहुत परेशान रहती हैं, हमारी मम्मियाँ ना पुराने टाइम में बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं। लेकिन सच बताऊँ तो ना भाग्य होता है, अगर आपके भाग्य में सब कुछ अच्छा है ना तो सब कुछ अच्छा ही होगा। और वैसे भी ना मेरी ससुराल बहुत अच्छी है, मेरे घर वाले बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पर जो है मैं अपना खाना पीना खाकर उसके बाद सीधे मिल रही हूँ शाम को, मतलब पाँच या छः बजे का टाइम होगा। तो यहाँ पर हस्बैंड जी के लिए बना रही थी मटरा, मतलब उनको पसंद है, मतलब आज हमारे डिनर में ना मटरा बनेगी। तो मैंने ये सुबह में ही भिगो दी थी, मतलब मॉर्निंग में दोपहर जब ये गए थे स्टूडियो तभी मैंने इनको पूछ लिया था कि तुम शाम को मटरा खाओगे, तो उन्होंने कहा था कि हाँ मैं खा लूँगा। और यहाँ पर जो है साथ के साथ जो भी बर्तन वर्तन होते हैं वो सब लगाने में लग रही थी, क्योंकि बर्तन मजने के बाद ना थोड़ी देर छोड़ देती हूँ मैं, शाम को ही लगाती हूँ ताकि पानी सारा सूख जाए। और अभी पतिदेव आ गए हैं तो उनके लिए ना मैं जूस बना रही हूँ। और अब तो सर्दियाँ आ रही हैं तो गाजर का जूस बहुत अच्छा बनेगा इसमें। और ये ना जूस की मशीन ना काफ़ी टाइम पहले मतलब आ, मेरे बेटे को प्रॉब्लम हो गई थी, डेंगू हो गया था, तब हमने एकदम से लेनी पड़ी थी, क्योंकि ना उस टाइम उसको जूस देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और जो मार्केट वाले जूस होते हैं कहीं ना कहीं उनमें मिक्सिंग होती है, वो कहीं ना कहीं नुकसान करते हैं। तो ये जैसे इसमें ऑरेंज जूस हुआ बहुत बढ़िया निकलता है, बहुत अच्छा निकल जाता है। और इसमें थोड़ा सा ना फाइबर भी आता है, तो मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है, तो इसलिए मैंने ना छानने के लिए छलनी लगा दी ताकि नीचे छनता रहेगा और इस तरह से बन जाएगा जूस। तो जो लोग नहीं पीते हैं ना जूस, तो वो लोग ज़रूर पिया करो जूस। जूस भी बहुत अच्छा होता है, हेल्दी रहेगा। और मैं ना सारे जूस तो नहीं पीती, लेकिन एक दो जूस पी लेती हूँ। और बच्चे चुकंदर का जूस बिल्कुल पीना पसंद नहीं करते, उनको ज़बरदस्ती पिलाना पड़ता है कभी कभी ना। तो मैं बस यहाँ पर जूस निकाल लूँगी, उसके बाद जो है पति देव को दूँगी और उसके बाद जो है खाने की तैयारी भी करूँगी, क्योंकि साइड में मेरा मटरा भी उबल चुका था लगभग तो खाने में वही मटरा बनेगी। बस उसमें क्या है कि प्याज, टमाटर हुआ, हरी मिर्च डालना हुआ, ये सारी चीज़ें गरम गरम में ही ऐड कर देती हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं जूस को अच्छे से आ, मतलब छान रही हूँ बढ़िया तरीके से ताकि वो अच्छे से निकल जाए। और आजकल ना मौसमी ही अच्छा आ रहा है मतलब मौसमी का जूस ही अच्छा बन बन पा रहा है। बाकी तो इसमें इतना किसी भी चीज़ में इतना जूस नहीं होता है। तो अभी जो है मैं सुबह में मिल रही हूँ मतलब रात को मैं ज़्यादा कुछ नहीं शेयर कर पाई। तो उसके बाद जो है मैं सुबह में मिल रही हूँ और बच्चों की डिमांड है कि वो बनाना है। मिक्स वेज वाला जो सैंडविच होता है ना वो बनाना है। तो मिक्स वेज सैंडविच बनाने के लिए मैं यहाँ पर गाजर को चॉप करूँगी बारीक बारीक और साथ में शिमला मिर्च को करूँगी। तो इस तरह से और बेटा उठ गया है, मैं उसको उठा कर आ जाती हूँ। तो किचन में मतलब आ, मैं आ जाती हूँ और वो उठ जाता है। और मैं जो है साढ़े पाँच या पौने छः बजे तक हर हाल में उठ जाती हूँ और बच्चों को उठाती हूँ और उसके बाद अपने किचन में आ जाती हूँ। तो बच्चे अपने तैयार हो जाते हैं क्योंकि उनके कपड़े वगैरह सब कुछ उनके रूम में ही रहते हैं तो इजीली मिल जाते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं होती। वैसे मैं कभी निकाल कर ही रख देती हूँ बाहर, कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने रख मतलब उनको ऊपर छोड़ दिया तो निकाल कर बाहर रख देती हूँ। तो बच्चों की डिमांड है कि वही जो वेज सैंडविच मेयोनीज़ डालकर बनाते हैं तो वो बनाऊँगी। तो यहाँ पर जो है चॉपर में चॉप करूँगी बारीक बारीक। और अभी जो है इस इतने देर में मैं लंच प्रिपेयर करूँगी ना तो इतनी देर में मेरे बच्चे रेडी हो जाएँगे। मतलब मुझे अब इतनी टेंशन नहीं होती थी जब छोटे थे तब मुझे खुद ही पहले लंच रेडी करना पड़ता था, फिर उसके बाद खुद उठती थी। तो उसमें क्या होता था कि मुझे और आधा घंटे पहले और उठना पड़ता था मतलब सुबह पाँच बजे उठ जाती थी, साढ़े जैसे अभी साढ़े पाँच पौने छः उठती हूँ तो उस टाइम पाँच बजे उठ जाती थी। आधा घंटे में मैं अपना इन बच्चों का जो भी लंच वगैरह पैक करना हुआ करता था वो करती थी। और उसके बाद जो है बना इनको नहलाना धुलाना हुआ, क्योंकि उस टाइम मैं खुद इनको नहलाती थी। अब क्या है कि बच्चे इतने बड़े हो गए तो ये अपना काम खुद कर लेते हैं। तो एक चीज़ देखने को मिलती है कि टाइम कितनी जल्दी change हो जाता है थोड़ा सा ना, कि पहले क्या था टाइम और अब मतलब पहले मैं इनको करती थी तो इसलिए मुझे तो धीरे धीरे टाइम change होता चला जाता है आपका और धीरे धीरे लाइफ में बहुत बदलाव आ जाते हैं। शादी होने के बाद हस्बैंड के साथ रहना, फिर उसके बाद बच्चों के साथ तो सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें change हो जाती हैं। तो यहाँ पर जो है मेरी सारी सब्ज़ियाँ चॉप हो गई थी और उसके बाद जो है मैं इसमें मेयोनीज डालूँगी और जो भी मिर्च मसाले डालने होते हैं वो भी डालूँगी, या जो भी आप खाते हैं वो आप ऐड कर सकते हैं, जैसे चिली फ्लेक्स हुआ या सीजनिंग हुआ, ये सब भी डाल सकते हैं, बट मैंने नॉर्मल मसालों से ही बनाया। तो यहाँ पर धनिया, लाल मिर्च पाउडर और नमक, ये तीन से तीन चीज़ ही ऐड करी हैं, इसके अलावा और कुछ भी ऐड नहीं किया है। और इसके बाद इसको सैंडविच में फ़िल करूँगी और सैंडविच को सेक दूँगी। और इस दिन शायद मेरा ये सैटरडे का व्लॉग है, सैटरडे को मतलब बेटी नहीं जाती है, बेटा ही जाता है स्कूल, तो उसी के लिए बनाया क्योंकि बेटी को नहीं पसंद है सब्जियों की कोई भी डिश, तो इसीलिए बेटा ही जाएगा तो उसी की पसंद का आज बन रहा है। उसे ये बहुत पसंद है, मतलब कि वो सारी सब्जियाँ वगैरह सब खा लेता है। आजकल के बच्चे ऐसे होते हैं ना कि नहीं खाते, वो खा लेता है, तो बेटी नहीं खाती है, लेकिन बेटी बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो यहाँ पर जो है मैंने अपनी सैंडविच फिल कर लिए हैं और अब सीधे बस गैस पर सेकूँगी और बनाऊँगी। तो मैं पहले सोच रही थी कि उसमें बनाऊँ सैंडविच मेकर में, बट फिर मैंने सोचा चलो इसी में बनाती हूँ, कि मेरे पास एक तवा नहीं है जो जिसमें लाइनिंग लाइनिंग होती है, वो वाला तवा मैं लेने की सोच रही थी, तो वो भी लूँगी कभी। तो अभी जो है मैंने सैंडविच सेक दिए हैं, अब उनको मैं पैक कर दूँगी, साथ में मैं चोको पाई भी रखूँगी। तो इस काम को करने में ना मुझे ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा या आधा घंटा ही लगा होगा, सिक्स थर्टी का टाइम हुआ, मतलब दोनों का भी लंच बनाती हूँ ना तब भी इतना ही टाइम लगता है, और एक जने का भी बनाती हूँ तो भी कोई ऐसी वो नहीं है कि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो मैं आज थोड़ा आराम आराम से बना रही थी, स्लो स्लो, मतलब स्पीड में नहीं कर रही थी। वैसे जब दोनों का करना होता है तो जल्दी जल्दी करती हूँ, तो इस तरह से। और अब बेटा भी नहा लिया है, रेडी हो गया है, बस वो पूजा वूजा करेगा, उसके बाद जो है आ, मैं पैक कर दूँगी इसका लंच बॉक्स, इसका लंच बॉक्स, क्योंकि आज यही जा रहा है, बेटी नहीं जा रही है क्योंकि सैटरडे है। और अब इसी टाइम ना होता क्या है कि जब मैंने लंच बॉक्स पैक करने के बाद मैं फ्री हो जाती हूँ, तो मैं इसी टाइम में नहाने के लिए भी रेडी रहती हूँ, मतलब नहा लेती हूँ मॉर्निंग में ही, क्योंकि पंद्रह बीस मिनट या पच्चीस मिनट बच जाते हैं तो फिर मैं नहा लेती हूँ। तो अभी मैं नहा भी लूँगी।
सो गाइस मैं अभी छोड़ कर आ गई हूँ आरव को, बेटी यहाँ सो रही है और हस्बैंड दूसरे वाले रूम में सो रहे हैं, मतलब अपने रूम में सो रहे हैं। ये दोनों बहन भाई यहाँ पर सोते हैं इसी अपने रूम में। तो इन आरव को छोड़कर आई हूँ। नेत्री इसका मतलब स्कूल नहीं था, सैटरडे ऑफ रहता है इसका। आज का ना मौसम बहुत बढ़िया हो रहा है, मतलब ठंडा हो गया, काफ़ी ज़्यादा ठंडा सा मौसम हो गया। मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि हमारे यहाँ तो ठंड आ गई है, क्योंकि ना एक या दो नंबर पर पंखा ठीक लग रहा है, ज़्यादा तेज़ करो ना तो ठंडा लगने लगता है। और इस व्लॉग का करते हैं यहीं पर एंड। आगे पता नहीं क्या बनाऊंगी क्या नहीं बनाऊंगी, तो अभी मैं इस व्लॉग का करती हूँ यहीं पर एंड। फिर मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।